नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है दनगरी नियूज में राजस्थान में इस साल मौनसुन अच्छा रहा साथ ही प्रदेश के चेरख कुंजी के नाम से जाने जाने वाले बासवाड़ा जिले में साल मौनसुन की महर पहले की तरह तो नहीं हुई है लेकिन मध्यप्रदेश में अच्छी बारिश होने से राजस्थान के कई छेत्र को काफी फायदा हुआ है बासवाड़ा जिले के साल बड़े बांदों में शुबमार माही बांद में पानी की आवक शुरू हो गई है जिसके कारण जिले में बने पन बिजली घ्रह से बिजली का उत्पादन शुरू हो गया है जिससे राज्जे को बहुत सस्ती दर पर बिजली उपलब्द होने लगी है वहीं इसके चलती शहर के कागजी पिकप में पानी की आवक बढ़ने से उसके पांच गेट खोल कर पानी की निकासी की जा रही है इसमें चार गेट आधा मीटर तक जबकी एक गेट एक मीटर खोल कर 2828 क्यू सेक्ट की दर से पानी की निकासी की जा रही है जबकी 2300 की दर से पानी की आवक वनी हुई है संभाग के सबसे बड़े माही डैम बान में अभी तक 277.30 मीटर तक पानी की आवक हो चुकी है जबकी माही बान की कुल भराव शमता 281.50 मीटर है माही बान को पूरा भरने के लिए अभी 4 मीटर पानी की अभी और जरूरत है लेकिन जिस तरह से मौसम बना हुआ है उससे उमीद है कि जल्द ही यह पूरा भर जाएगा जिससे आने वाले साल में किसानों को सिचाई के लिए भरपूर मात्रा में पानी उपलब्द हो पाएगा वही प्रदेश को करोडो यूनिट सस्तिदर पर बिजली उपलब्द हो सकेगी जिसका लाब पूरे प्रदेश को होगा